अथ श्रीयोगवासिष्ठे निर्वाणप्रकरणस्य उत्तरार्धे एकाशीतितमः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। अथ राघवरुद्रं तं तदा तस्मिन् महाम्बरे प्रवृत्तं नर्तितुं मत्तमपश्यम् वितताकृतिम्। व्योमेवाकृतिमापन्नमजहद्व्यापितां निजाम् महाकारं घनश्यामं दशाशा परिपूरकम्। अर्केन्दुवह्निनयनं चलद्दशदिगम्बरम् घनदीर्घप्रभाजालमालानं श्यामलार्चिषाम्। वडवाग्निदृशं लोलभुजोर्मि भरभासुरम् एकार्णवार्णोद्राग्देहबन्धेनेव समुत्थितम्। पश्याम्यनन्तरमहं यावत्तस्य शरीरतः छायेव परिनिर्याति नर्तनानुविधायिनी। सूर्येष्वविद्यमानेषु महातमसि चाम्बरे स्थिता कथमियं छाया भवेदिति मतिर्मम। यावद् विचारयाम्याशु तावत्तस्य तदा पुरः सा स्थिता परिनृत्यन्ती विस्तीर्णा श्रीत्रिलोचना। कृष्णा कृशा शिरालाङ्गी जर्जरा वितताकृतिः ज्वालाकुलानलालोल वनसम्भारशेखरा। भिन्नाञ्जनतमः श्यामा यामिनीवाकृतिं गता तमः श्रीर्देहयुक्तेव साकारे वाम्बरद्युतिः। अतिदीर्घा करालास्या नभो मातुमिवोद्यता दीर्घजानुभुजभ्रान्ता मातुकामेव दिङ्मुखम्। कृशा बहूपवासेव परिनिम्नमहातनुः। कज्जलश्यामला मेघमालेव पवनाकुला। कृशाशक्ता यदा स्थातुं सुदीर्घा विधिना तदा। ग्रथितेव शिरारूपैर्दामभिर्दैर्घ्यशालिभिः। तथा नाम सुदीर्घा सा यथा तस्याः शिरः खुरम्। मया दृष्टं प्रयत्नेन चिरोर्ध्वाधोगमागमैः। अन्त्रान्त्रतन्त्रीग्रथितशिरः करखुरोत्करा। आमूलात् सूत्रवलिता कण्टकानामिव स्थली। विश्वरूपमयार्कादिशिरः कमलजालकैः कृतमाला मलालोकवातवह्निमयाञ्चला। प्रलम्बकर्णालुलित नागानृषवकुण्डला। शुष्कतुम्बीलताष्ठीला दीर्घालोलासितस्तनी। कुमारबर्हिपिच्छौघैर्ब्राह्ममूर्धजमण्डलैः। लाञ्छितोच्चसुराधीशशिरः खट्वाङ्गमण्डला। दन्तेन्दुमाला विमला विमलोद्योतपाततः। तमोर्णवोर्ध्वलेखेव वृत्तावर्तविवर्तिनी। शुष्कतुम्बीलतेवोच्चैराकाशतरुसंस्थिता। विलोलावयवाष्ठीला वातैः पटपटारवा। बृहत्तरङ्गोर्ध्वभुजा श्यामलोल्लासशालिनी। एकार्णवोर्मिमालेव नृत्तावृत्तिविवर्तिनी। क्षणमेकभुजाकारा क्षणं बहुभुजाकुला। अनन्तोग्रभुजाक्षिप्त जगन्नर्तनमण्डपा। क्षिप्रमेकमुखाकारा क्षिप्रं बहुमुखाकृतिः। अनन्तोग्रमुखी क्षिप्रं निर्मुखी चापि च क्षणम्। एकपादान्विता क्षिप्रं क्षिप्रं पादशतान्विता। क्षणं चानन्तपादाढ्या निष्पादाकारिणी क्षणम्। कालरात्रिरियं सेति मयानुमितदेहिका। काली भगवती सेयमिति निर्णीतसज्जना। ज्वालापूर्णारघट्टोग्र खाताभनयनत्रया। ज्वलद्धरेन्द्रनीलाद्रि सानूपम ललाटभूः। लोकालोकेन्द्रनीलोग्रश्वभ्रभीम हनुद्वया। वातस्कन्धगुणप्रोत तारामुक्ताकलापिनी। इन्द्रनीलाद्रितुल्योच्चतोरणोच्चैः प्रभाम्बरे। विश्रान्तकाचशैलाभ भगभीषणवायसे। नृत्यद्भुजलता पुष्पैर्नखशुभ्राभ्रमण्डलैः। पूर्णचन्द्रशतानीव भ्रमयन्ते नभस्तले। भ्रमद्भिर्व्याप्तदिक्चक्रा भुजैः कल्पाम्बुदैरिव। वर्षद्भिः प्राणिजप्रान्ततारालेखा बृहत्प्रभाः। नखपुष्पाङ्गुलीवल्ली जालैर्भ्रान्तभुजद्रुमैः। कृष्णैः काननिताशेष गगनाग्रोऽग्रमूर्तिभिः। तमालतालतः स्थूलां भुवं दग्धमहावनैः। विडम्बयन्ते वलितां जङ्घासङ्घेन लोलता।
अप्यनन्ते महाव्योम्नि पारं प्राप्तैः शिरोरुहैः। कुर्वाणे वाततं वासं चरत्तिमिरदन्तिनः। उह्यन्ते मेरवो येन तेन निःश्वासवायुना। घनघुङ्घुमदिक्चक्रगगनग्रामघोषिणा। घनमारुतफूत्कार क्ष्वेडगेयं प्रगायता। नियतानुनयेनेव चलिता सानुवृत्तिना। ततो नृत्तवशावेशाद्वर्धमान शरीरिणी। मया दृष्टावधानेन गगनाभोगभूरिणा। यावत्तया वृता देहे हेलावलनसारया। मालामलयकेलास सह्यमन्दरमेरुभिः। आसीत्तया युगान्ताभ्रमालिका पट्टपट्टिका। आदर्शमण्डलान्यङ्गे त्रीणि लोकान्तराणि च। कर्णयोर्हिमवन्मेरु रूप्यकाञ्चनमुद्रिके। ब्रह्माण्डघुङ्घुमैर्माला महती कटिमेखला। स्रजः कुलाचलाः शृङ्गवनपत्तनगुच्छकाः। जरत्पुरवनद्वीप ग्रामपेलवपल्लवाः। तस्या अङ्गेषु दृष्टानि पुराणि नगराणि च। ऋतवश्च त्रयो लोका मासाहोरात्रमालिकाः। मुक्तालतादिकं नद्यः कालिन्दी त्रिपथादिकाः। धर्माधर्माबुभौ कर्णभूषणे चान्यकर्णयोः। स्तनास्तस्यास्तु चत्वारः श्रवद्धर्मपयोलवाः। वेदाः सकलशास्त्रार्थचतुः चूचुकाः। त्रिशूलैः पट्टिशैः प्रासैः शरशतृष्टिमुद्गरैः। निर्यदायुधजालानि स्रग्दामानि बिभर्ति सा। चतुर्दशविधा भूतजातयो याः सुरादिकाः। तस्याः शरीरशालिन्यास्ता लोमावलयः स्थिताः। तस्याश्च नगरग्रामगिरयो देहशायिनः। नृत्यन्त्या सह नृत्यन्ति पुनर्जन्म मुदेवते। जङ्गमात्मैकमेवैतज्जगदस्थावरं तदा। नृत्यतीति मया ज्ञातं परलोके सुखं स्थितम्। निगीर्णं जगदङ्गस्थं कृत्वा तृप्तिमुपागता। परिनृत्यति सा मत्ता जगज्जीर्णा हि चातकी। आदर्शप्रतिबिम्बस्थ मिवाभात्यखिलं जगत्। तस्या वपुषि विस्तीर्णे स्वरूपिणि सरूपधृक्। सा न नृत्यति तत्सर्वं सशैलवनकाननं। जगन्नृत्यति नानात्ममृत्वा पुनरुपागतम्। तज्जगन्नर्तनाचारु तद्देहादर्शसंस्थितम्। चिरं मया तदा दृष्टमविनष्टं पुनः स्थितम्। विचलत्तारकाजालं भ्रमत्पर्वतमण्डलं मशकव्यूहवद्भात व्याधूतामरदानवम्। सङ्ग्रामोन्मुक्तचक्राभ द्वीपार्णवभृताम्बरम् हेलाविवलनावर्त प्रौढशैलधरा नीलमेघांशुकावृत्ति वातघुङ्घुमिताम्बरम् काष्ठास्थ्यादिस्फुटास्फोट पटत् पटपटारवम्। जगत्पदार्थैर्व्यामिश्रै रमिश्रैर्मुकुरैर्यथा व्याप्तमाभोगिभाङ्कारैरङ्गैरङ्गभ्रमैस्तथा। मेरुर्नृत्यति लोलोच्च कुलाचल बृहद्भुजः। भ्रमदभ्रपटोपेत नमत्तनु तनूरुहः। अत्यजन्तः समुद्राश्च मर्यादामुद्रणं द्रुमाः। भूमेर्नभस्तलं यान्ति नभसो यान्ति भूतलम्। पुराणि घर्घरारावैर्दृश्यन्ते लुठितान्यधः। सगृहाट्टालवास्तव्यं न च किञ्चिल्लुठत्यधः। तस्यां भ्रमन्त्यां चतुरं चन्द्रार्कदिनरात्रयः। नखाग्रलेखालोकान्तर्भ्रान्ति काञ्चनसूत्रवत्। विभान्ति सृष्टयस्तस्या घर्माणि जलजालिकाः। इव नीहारहारिण्या नीलवारिदवाससः। खमेव तस्याः सम्पन्नं कवरीमण्डलं बृहत्। पातालं चरणौ भूमिरुदरं बाहवो दिशः। द्वीपाब्धयोऽन्त्रवलयः पार्श्वकाः सर्वपर्वताः। प्राणापानावलीदोलाः पवनस्कन्धशालिकाः। तदानुभूतं नृत्यन्त्यास्तस्या वपुषि विस्तृते। हिमवन्मेरुसह्याद्यैर्दोलनभ्रममद्रिभिः।
तरदद्रिगुलुच्छास्ता वलयन्त्या तया स्रजः। पुनः कल्पान्त आरब्ध इव ताण्डवहेलया। सुरासुरोरगानीक रोमशाङ्गः शरीरकः। निस्पन्दं स्थातुमशकन्नसौ भ्रमति चक्रवत्। नानाविभवविज्ञानयज्ञयज्ञोपवीतिनि सासरन्ति नभस्यासीद्घनघूत्कारघोषिणी। तत्र भूतलमाकाशमाकाशमपि भूतलं प्रतिकृति भवत्यन्तर्न च किञ्चिद् विवर्तते। बृहन्नासा गुहागेहनिर्गता घनघुङ्घुमाः। तत्रोग्रा वायवो वान्ति घोरघूत्कारकारिणः। नभः करशतैस्तस्वाश्चतुरावृत्तिवर्तिभिः भाति चण्डानिलोद्भूतैराकीर्णमिव पल्लवैः। तदङ्गजजगद्वस्तु जातभ्रमणसम्भवात्। दृष्टिर्धीरापि मे मोहे सन्नासेनेव सङ्गरे। प्रोह्यन्ते यन्त्रवच्छैला निपतन्ति नभश्चराः। लुठन्त्यमरगेहानि वलिते देहदर्पणे। मेरवः पर्णवद्व्यूढा मलयाः पल्लवा इव। हिमाद्रयो हिमकणा इवौर्व्योऽब्जलता इव। सह्यामह्यामिव खगा बिन्ध्या विद्याधरा इव। वृक्षावर्ते भ्रमन्तोऽन्ता राजहंसा इवाम्बरे। द्वीपान्यपि तृणानीव मुद्राबलया इव सुरलोकालयः पद्मा आसंस्तद्देहवारिणी। विशदाकाशसङ्काशे स्वप्नाञ्जनपुरोपमे अङ्गे तस्या बृहज्जङ्घे पिण्डादित्यसमत्विषी। विन्ध्यो नृत्यति काञ्चनाचलवने सह्यश्च सह्यो गिरिः कैलासो मलयो महेन्द्रशिखरी क्रौञ्चाचलो मन्दरः। गोकर्णो गगनाङ्गणे वसुमती विद्याधराणां पुरम्। सर्वे जङ्गमतां गता वनभुवस्तस्याः शरीरे सदा। अब्धिर्नृत्यति पर्वते गिरिरपि प्रोच्चैर्नभः कोटरे। व्योमापीन्दुदिवाकरैः क्वचलितं भूमेरधस्ताद्गतम्। सद्वीपाचलपत्तनो वनगणः प्रोत्कीर्णपुष्पो दिवि। व्यालोलं जगदम्बुधाविव तृणं दिक्चक्रके भ्राम्यति। व्योम्नि भ्रमन्ति गिरयोऽम्बुधयो दिगन्ते लोकान्तराणि पुरपत्तनमण्डलानि। नद्यः सरांसि मुकुरान्तरिव प्रवृद्ध वातावकीर्णतृण विक्रमणक्रमेण। मत्स्याश्चरन्ति च मरौ वरवारिणीव व्योम्नि स्थिराणि नगराणि भुवीव भान्ति। खे भूधरा गगनसंक्षयवारिवाहमुत्पाट्य।
वातवात परिवृत्तगिरिस्थितं तत्। ऋक्षोत्करो भ्रमति दीपसहस्रयन्त्र चक्रक्रमेण मणिवर्षणवेगचारुः। अन्तर्बहिश्च परितः प्रणयेन मुक्त। विद्याधरामरगणैरिव पुष्पवर्षम्। संहारसर्गनिचया दिनरात्रिभागे विन्दूपमा रजतयोर्दिवसोत्कराश्च। कृष्णाः सिताश्च परितोमल शुक्लकृष्णस्वादर्शमण्डलवदाकुल मुल्लसन्ति। रत्नानि भास्करनिशाकरमण्डलानि तारोत्करास्तरलमण्डलकान्तिहाराः। स्वच्छाम्बराणि वलितानि महाम्बराणि कुर्वन्त्यनारतमनल्पमलातलेखाः। कल्पान्तकालविलुठत्रिजगन्मणीनि व्यावर्तनैर्झगिति जातझणज्झणानि। तेजांसि झङ्कृततयोर्ध्वमधश्च यान्ति। नानाविधानि गुणवन्ति विभूषणानि। सङ्ग्राममत्तभटखड्गमरीचिवीचि श्यामायमानसकलातपवासराणाम्। व्यावृत्तिभिर्विलुठतामपि सुस्थिराणामाकर्ण्यते कलकलो जनमण्डलानाम्। ब्रह्मेन्द्रविष्णुहरवह्निरवीन्दुपूर्वा देवासुराः परिबिभृत्तिभिरापतन्तः।
अन्येऽन्य एव विविधा उपयान्ति यान्ति। वातावधूतमशकाशनि बिभ्रमेण। संहारसर्गसुखदुःखभवाभवेहा निषेध विधिजन्म मृतिभ्रमाद्याः। सार्धं पृथक् च विलसन्ति सदैव सर्गे। व्यामिश्रतामुपगता अपि तत्र भावाः। भावोद्भवस्थितिविपत्करणभ्रमाणां संहारसर्ग भुवनावनिबिभ्रमाणाम्। मिथ्यैव खे प्रकचतां खशरीरकाणां संलक्ष्यतेऽत्र न मनागपि नाम सङ्ख्या। उत्पातशान्तिमरणोत्सवयुद्धसाम्य विद्वेषरागभय विश्वसनादि तत्र। एकत्र कोश इव रत्नचयो विभाति। नानारसा प्रतिघसर्ग परं परं तत्। तस्याश्चिदम्बरमये वपुषि स्वभाव। भूतास्फुटानुभवभाव जगद्व्यवस्थाः। सर्वक्षया मलिनदृक्कलिताम्बरस्थ। केशोण्ड्रकस्फुरणवत्परितः स्फुरन्ते। जगत्संक्षुब्धमक्षुब्धं दृश्यते स्थितिसंस्थिति। सञ्चाल्यमानमुकुर प्रतिबिम्ब इवास्थितम्। नृत्यस्फुरत्प्रतापान्तर्जगदर्थाः प्रतिक्षणम्। स्थितिं त्यजन्ति गृह्णन्ति बालसङ्कल्पसर्गवत्।
क्रियाशक्तिः शरीरेऽन्तः पूर्यमाणा अनारतम्। राशीभूय विशीर्यन्ते जगन्मुद्गकणोत्कराः। क्षणमालक्ष्यते किञ्चिन्न किञ्चिदपि सा क्षणम्। क्षणमङ्गुष्ठमात्रैव क्षणमाकाशपूरिणी। यस्मात् सा सकला देवी संविच्छक्तिर्जगन्मयी। अनन्ता परमाकाशकोशशुद्ध शरीरिणी। कालत्रयस्थितजगत्त्रितयान्तरीः चित्सा तथा कचति तेन यथा स्थितेन। रूपेण चित्र कृदुदारमनस्थचित्र संसारजालसदृशेन कचज्जवेन। सर्वात्मकैकवपुरेकचिदात्मकत्वात् संशान्तखैकवपुरेकचिदात्मतत्त्वात्। एवं निमेषणसमुन्मिषितैकरूपं सा बिभ्रति वपुरनन्तमनादिभाति। तस्यां विभाति तदनन्तशिलात्मकोशे लेखाब्जचक्ररचनादिवदेव दृश्यम्। व्योमात्मकं गगनमात्रशरीरवत्यां चित्वा द्रवज्जलधिकोश इवोर्मिलेखा। महती भैरवी देवी नृत्यन्त्या पूरिताम्बरा। तस्य कल्पान्तरुद्रस्य सा पुरो भैरवाकृतेः। शिरो मन्दाश्रितोऽग्राग्निदग्धस्थाणुवनावनिः। कल्पान्तवातव्याधूता वनमालेव नृत्यते।
कुद्दालोलूखलवृषि फलकुम्भकरण्डकैः मुसलोदञ्चनस्थालीस्तम्भैः स्रग्दामधारिणी। एवं विधानां स्रग्दामजालानां कुसुमोत्करं किरन्ती संसृजन्तीव नृत्तत्क्षुब्धं क्षयक्षतम्। वन्द्यमानस्तया सोऽपि तथैवाकाशभैरवः। तथैव वितताकारस्तदोच्चैः परिनृत्यते। डिम्बं डिम्बं सुडिम्बं पच पच सहसाझम्य झम्यं प्रझम्यं नृत्यन्ती शब्दवाद्यैः स्रजमुरसि शिरःशेखरं तार्क्ष्यपक्षैः। पूर्णं रक्तासवानां यममहिषमहाशृङ्गमादाय पाणौ। पायाद्वो वन्द्यमानः प्रलयमुदितया भैरवः कालरात्र्या। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे उत्तरार्धे पाषाणोपाख्याने कालरात्रिवर्णनं नाम एकाशीतितमः सर्गः। अब आगे इस Yoga Vasishtha महारामायण के निर्वाण प्रकरण के उत्तरार्ध के इक्यासीवें सर्ग में रुद्र की छाया रूपिणी कालरात्रि के स्वरूप का वर्णन किया है और उसके बाद उनके तांडव नृत्य का वर्णन इस सर्ग में किया गया है। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, हे रघुनंदन, तदनंतर उस समय उस महाकाश में मैंने देखा कि भगवान रुद्र मत्त से होकर अकांड तांडव में प्रवृत्त हो रहे हैं।
उनकी आकृति बहुत दूर तक फैली हुई थी। उनका शरीर आकाश के समान ही व्यापक दिखाई देता था। उनका आकार बहुत बड़ा था। उन्हें देखकर ऐसा लगता था मानो एकार्णव का जल ही तत्काल देह धारण करके खड़ा हो गया हो। इसके बाद मुझे दिखाई दिया कि उनके शरीर से एक छाया जैसी निकल रही है, जो तांडव नृत्य में उनका अनुकरण एवं अनुसरण करने वाली है। उस समय मेरे मन में यह प्रश्न उठा कि द्वादश सूर्यों के विद्यमान न रहने पर जब आकाश में महान अंधकार छा रहा है, तब यह छाया कैसे स्थित हुई है। मैं इस प्रकार विचार कर ही रहा था कि वह तत्काल नृत्य करती हुई शीघ्रतापूर्वक उनके आगे जाकर खड़ी हो गई। उसका शरीर भी बहुत विस्तृत था तथा वह भी अपने तीन नेत्रों से सुशोभित हो रही थी। उसका रंग घोर काला था। वह बहुत ही दुर्बल थी। उसके अंगों में नस और नाड़ियों के जाल सुस्पष्ट दिखाई देते थे। वह जरा से जर्जर हो रही थी, अर्थात अत्यंत वृद्ध दिखाई दे रही थी। उसकी आकृति विशाल थी। मुख पर आग की ज्वालाएं व्याप्त थीं। वन के चंचल पत्र पुष्प आदि मुकुट बनकर उसके मस्तक की शोभा बढ़ाते थे। वह कोयले के समान काली थी, मानो काल रात्रि ही उसका रूप धारण करके आ गई हो। अंधकार लक्ष्मी ही मूर्तिमती हो गई हो। वह बहुत लंबी थी। उसका मुंह विकराल दिखाई देता था। वह इस तरह खड़ी थी मानो आकाश को नापने के लिए उद्यत हो।
अपने बड़े बड़े घुटनों और भुजाओं के भ्रमण से वह समस्त दिशाओं को मानो नाप लेना चाहती थी। वह ऐसी दुर्बल थी मानो बहुत काल तक उसे उपवास करना पड़ा हो। उसके विशाल शरीर में सर्वत्र गड्ढे ही गड्ढे दिख रहे थे। वह काजल के जैसी काली और मेघमाला की भांति वायु के वेग से चंचल जान पड़ती थी। जब वह बहुत बड़ी और दुर्बल होने के कारण खड़ी होने में भी असमर्थ हो गई, तब विधाता ने मानो उसे नस नाड़ियों की लंबी रस्सियों से बांध दिया, जिससे कि वह अच्छी तरह खड़ी रह सके। नस नाड़ियों और अतड़ियों की रस्सियों द्वारा उसके सिर और हाथ, पैर आदि सभी अंग इस तरह बंधे हुए दिखाई पड़ते थे, मानो मूल से लेकर शाखाओं के अग्रभाग तक सूतों से बंधी हुई कांटेदार वृक्ष की कोई झाड़ी हो। अनेक वर्णों के सूर्य आदि देवताओं तथा दानवों के मस्तक रूपी कमलों के समूहों की माला उसके कंठ में शोभा दे रही थी। हवा से प्रज्वलित तथा निर्मल प्रभा से पूर्ण अग्नि की ज्वाला ही उसके लिए आंचल थी। उसके लंबे लंबे कानों में नाग झूल रहे थे। उसने दो मनुष्यों की लाशों को कुंडल के रूप में धारण कर रखा था, जैसे सूखी लौकी की लता में दो बड़े बड़े फल लटक रहे हों। उसी प्रकार उसकी छाती में कुछ कुछ हिलते हुए काले रंग के दो स्तन दिखाई देते थे, जो बहुत बड़े होने के कारण जांघ तक लटक रहे थे। उसके शरीर को देखकर मैंने यह अनुमान कर लिया कि यह वही कालरात्रि है, जिसके विषय में साधु पुरुषों ने यह निर्णय किया है कि ये भगवती काली है।
उसके तीन नेत्र आग की ज्वाला से परिपूर्ण थे। ललाट प्रांत इंद्र नीलमणि के समान चमक रहा था। उसकी दोनों ठोड़ियां गहरी होने के कारण भयंकर जान पड़ती थी। वातस्कंध अर्थात वायु के जो उनचास प्रकार हैं, प्रबह, संबह, आबह आदि वायु, ये सब वातस्कंध रूपी तागों में पिरोई हुई तारावलियां उसके कंठ देश में मुक्ताहार का काम दे रही थी। वह वर्षा करने वाले कल्पांत काल के मेघों की भांति शोभा पाने वाली भ्रमणशील भुजाओं द्वारा संपूर्ण दिंगमंडल को व्याप्त करके खड़ी थी। वे भुजाएं अपने नखों की कांति बिखेर रही थीं। हिमालय और सुमेरु पर्वत उसके दोनों कानों में चांदी और सोने की बालियां बनकर शोभा बढ़ा रहे थे। ब्रह्मांड रूपी घुंघरुओं से बनी हुई विशाल माला उसके कटी भाग में करधनी का काम दे रही थी। शिखर, वन और नगर रूपी पुष्प गुच्छों से युक्त तथा पुराने नगर, वन, द्वीप और ग्राम रूपी कोमल पल्लवों से अलंकृत सातों कुल पर्वत उस भगवती काली के गले की पुष्पमालाएं बने हुए थे। हे श्री राम, उस देवी के अंगों में मैंने पुर, नगर, ऋतु, तीनों लोक, मास तथा दिन रात रूपी फूलों की मालाएं देखी थी। उसके शरीर में व्यक्त रूप से स्थित नगर, ग्राम और पर्वत आदि मानो पुनर्जन्म पाने के लिए आनंद से उल्लसित होकर उसके साथ साथ नाच रहे थे। कभी कभी वह नहीं नाचती थी तो भी पर्वत, वन और काननों सहित नाना आकार वाला यह सारा जगत जो मरकर फिर लौटा था, नाचता ही रहता था।
वह कालरात्रि जब चतुराई के साथ नृत्य करने लगती थी, तब चंद्रमा, सूर्य, दिन और रात उसके नखाग्र भाग की रेखाओं के भीतर विद्यमान प्रभा में मिलकर घूमते हुए सुवर्ण सूत्र के समान दीर्घाकार प्रतीत होते थे। जब भगवती कालरात्रि का तांडव नृत्य होने लगता था, तब इंद्र आदि देवता और असुर अपनी अपनी अधिकार प्रवृत्ति से और ही और बनकर वायु से उड़ाए गए मच्छरों के समान अथवा अस्थिर विद्युत के समान आते जाते दिखाई देते थे। भगवती के शरीर में जो सर्ग दिखाई देता था, उसमें सृष्टि, प्रलय, सुख, दुख, भव, अभव, इच्छा, अनिच्छा, विधि, निषेध, जन्म, मरण एवं भ्रम आदि विभिन्न प्रकार के भाव कभी सदा एक साथ और कभी पृथक पृथक रूप से सुशोभित होते थे। संपूर्ण कलाओं से युक्त वह देवी कालरात्रि चैतन्य शक्ति रूपा जगन्मयी अनंत एवं विशाल आकाश कोश के सदृश विशुद्ध शरीर वाली है। वह देवी अपने हाथों में सूप, कुदाल, ओखली, चटाई, फाल, घट, पिटारी, मूसल, डोल या बाल्टी, बटलोई और खंभे इत्यादि वस्तु समूहों को भी फूल के समान मानकर उनकी माला धारण करके नृत्य करती थी। डिम्बं डिम्बं सुडिम्बं पच पच सहसा झम्य झम्यं प्रझम्यं नृत्यन्ती शब्दवाद्यैः स्रजमुरसि शिरः शेखरं तार्क्ष्यपक्षैः। पूर्णं रक्तासवानां यममहिषमहाशृङ्गमादाय पाणौ। पायाद्वो वन्द्यमानः प्रलयमुदितया भैरवः कालरात्र्या।